सिरिल मंगल लक्षमी में जहां मंगल का एक्सिडेंट होता है और मंगल के पाउं में बहुत तेश चोट लगती है तो वहीं सौमया को कोई पकड नहीं पाता है लक्षमी दोड़ी भारगे तो जरूर पहुँच जाती है लेकिन लक्षमी को मंगल से मिलने के लिए गायतरी मन कर देती और कहती है कि तुम अंदर नहीं जा सकती हो क्योंकि मैंने तुम्हें बात नहीं मानती हो यह पर लक्षमी हात जोड़ती है पैर पकडती है कि मुझे एक बार शुर्दीदी से मिलने दीजे फिर मैं कभी भी किसी भी फ़ंक्शन में नहीं आउंगी यहां पर गिर गिरा रही है लक्षमी और तभी पीछे से कार्तिक आ जाएगा और कार्तिक लक्षमी को इस तरीके से अपनी मा के आगे गिर गिराता देख बहुत गुस्ने में आएगा और फिर उसे उठाएगा और कहेगा कि तुम अपनी बहन से मिलने जा लक्षमी इस बारे में हम बात में बात करेंगे गाहितरी को बहुत तेज गुसा आजाता है अब आपको बताते चले कि यहाँ पर अब यह दिखाया जाता है कि लक्षमी को शक हो गया है लक्षमी कह रही है कि देखो यह जो है चांकू से काटा गया है ये ज्वूला ऐसे नहीं गिर सकता है, लेकिन लक्ष्मी के बातों पर किसी को यकीन नहीं होता है लेकिन लक्ष्मी अपनी बेहन के लिए इस बात के तह तक जाएगी, कि आकिर वो कौन शक्स है जिसने ये बड़ा कांड किया है और बहुत जल लक्श्मी के सामने सॉमया की सचाई भी आने वाली है अब देखना दिल्चस्प होता है कि क्या करेगी लक्श्मी सॉमया के साथ साथी साथ आपको इभी बता दे कि कुसम भी नहीं चाहती है कि सॉमया और अधित जो है वो नज़दी काई झाल झाल